हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बंगाल की बहुत ही फेमस डिश खाने वाला हूँ। आज हम बनाएंगे मिष्टि दोई। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। और ये देखिए, सबसे पहले आप इसकी थिकनेस देखिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको दूध चाहिए होगा मिष्टि दोई बनाने के लिए। तो जो आपने दूध लेना है, फुल फैट दूध का आपने यूज़ करना है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने छः फैट वाला दूध लिया है। आप भैंस के दूध से भी इसको बना सकते हैं। यहाँ मैंने एक स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है। सबसे पहले हम उसमें दूध ऐड करेंगे। तो जिस बर्तन में आप दूध गर्म करते हैं थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। मोटे बर्तन में दूध गर्म करेंगे नीचे लगने के चांसेस नहीं रहते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। कम दूध है कम दूध से बना सकते हैं। गैस की फ्लेम मैंने चालू कर दी है और हाई फ्लेम में अपने दूध को यहाँ पे बॉईल कर लेना है। बीच बीच में अपने पलटा चलाते रहना है ताकि दूध जो कढ़ाई के नीचे ना चिपके। तो ये देखिए, दूध में यहाँ पे बॉईल आ चुका है। आपने दूध को कम से कम आठ से दस मिनट तक बॉईल करना है ताकि दूध थोड़ा सा थिक हो जाए। और इसके बाद आपको दही चाहिए होगी। तो एक आपने छन्नी लेनी है, उसमें आपने दही ऐड करना है। कितना दही डालना है, डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम आप इसमें दही ऐड कर दीजिए। और दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, इसमें जो पानी उसको आप निकलने दीजिए। और ये देखिए, दस मिनट हो चुके हैं दूध को पकाते हुए और दूध यहाँ पे थिक भी हो चुका है और इसकी जो क्वांटिटी है थोड़ी कम भी हो चुकी है। तो जितना ज़्यादा दूध थिक रहेगा ना, उतनी ही अच्छी आपकी मिष्टि दोई खाने में टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने दस से बारह मिनट तक दूध को पका लिया है। गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। दूध को आपने थोड़ा सा ठंडा होने देना है। इसके बाद आपने कैरमल बनानी है जिससे एक अच्छा कलर आएगा और अच्छा टेस्ट भी आएगा। तो यहाँ मैंने स्टेनलेस स्टील का पैन लिया है। तीन बड़े चम्मच हम उसमें चीनी ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम आपने चालू कर देनी है और मीडियम फ्लेम में आपने चीनी को मेल्ट करना शुरू कर देना है। ज़्यादा तेज़ गैस में चीनी को नहीं पकाना है, नहीं तो चीनी जो है जल जाती है और आपकी कैरमल यहाँ पे कड़वी हो सकती है। तो ये देखिए, जैसे चीनी थोड़ी सी मेल्ट होना शुरू हो जाएगी, इसके बाद आपने पलटे से इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। तब तक चलाना है जब तक चीनी पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। तो ये देखिए, इससे ज़्यादा आपने इसमें कलर नहीं देना है। इससे आप कलर देंगे तो इसमें कड़वा टेस्ट आ जाता है। इसके बाद आपने इसमें वो दूध ऐड कर देना है जो दूध हमने बॉईल करके रखा है। तो एक लेडल भर के देखिए मैंने इसमें दूध की ऐड कर दी है और थोड़ा सा दूध आप इसमें और ऐड कर दीजिए, क्योंकि अभी जो कैरमल होती है ना उसके थोड़े से लम्स बन जाते हैं, तो उसको मेल्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ये देखिए, इसके बाद आपने गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है और यहाँ पे आप कंटिन्यू पलटा चलाते रहिए जब तक आपकी जो कैरमल है पूरी तरह से दूध के साथ मिक्स ना हो जाए, अच्छे से वो मेल्ट ना हो जाए। तो ये देखिए, अच्छी तरह से हमने चीनी को दूध के साथ मिक्स कर लिया है और कैरमल जो लम्स बने थे ना पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। इसके बाद आपने इस मिक्सचर को ना दूध के साथ यहाँ पे मिक्स कर लेना है। और क्या देखिए, सारी की सारी कैरमल मैंने यहाँ पे दूध में डाल दिया है। अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लेते हैं। अगर आप चीनी नहीं खाते हैं आप मिश्री का यूज़ कर सकते हैं या फिर गुड़ का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, शुगर को भी दूध के साथ अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। और यहाँ पे मैंने 20 मिनट पहले दही को छन्नी में रखा था और ये देखिए इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी है पूरी तरह से निकल चुका है। इस पानी का यूज़ आप कढ़ी वगैरह बनाने में कर सकते हैं। और ये देखिए, सारी दही यहाँ पे मैंने बॉल में डाल दिया है। दही को अच्छी तरह से आपने बिस्कर की सहायता से ना मिक्स कर लेना है। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, एकदम स्मूथ मिक्सचर बना के आपने इसका तैयार करना है। देखिए इस तरह से। और यहाँ पे जो दूध है ये कैसे टेम्परेचर में होना चाहिए, देखिए गुनगुना होना चाहिए।
आपकी उंगली में हल्का सा गर्म लगना चाहिए दूध है। इसके बाद आपने इसमें ना दो बड़े चम्मच दही के ऐड कर देने हैं। पूरी दही मैंने डाली है, सिर्फ दो ही बड़े चम्मच मैंने दही के ऐड किए हैं। और अच्छी तरह से दही को भी दूध के साथ आपने इस तरह से मिक्स कर लेना है, ज़्यादा देर नहीं फेंटना है। ये देखिए थोड़ी देर मिक्स कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पे एक मिट्टी का बर्तन चाहिए होगा। तो ये देखिए एक बड़ा सा मैंने मिट्टी का बर्तन लिया है। आप मिट्टी का छोटा कप ले सकते हैं या फिर कांच के बर्तन में भी इसको जमा सकते हैं। मिट्टी के बर्तन में जो मिष्टि दोई है ना बहुत ही अच्छे से सेट होती है। तो ये देखिए मिट्टी के बर्तन में यहाँ पे मैंने दो से तीन लीटर भर के डाल दिया है और इसके बाद जो बची हुई दूध है उसको अपना दूसरे बर्तनों में डाल दीजिए। तो एक मैं इसको मिट्टी के कप में डाल रहा हूँ और एक मेरे पास एक बॉल बचा हुआ है, इसमें ऐड कर देते हैं। तो देखते हैं कि सारे बर्तनों में अच्छे से मिष्टि दोई सेट होती है कि नहीं होती है। ऊपर से आपने अच्छी तरह से कवर कर देना है। मेरे पास फॉइल पेपर है, मैंने फॉइल पेपर से ऊपर से कवर कर दिया है। इसी तरह से सारे बर्तनों को ऊपर से कवर कर दीजिए। इसके बाद आपको एक मोटा सा ना टावल चाहिए होगा, अच्छा गर्म टावल लेना है और इसमें आपने ये देखिए इस तरह से इनको सेट करके रख देना है। ऊपर से अच्छी तरह से ना कवर कर दीजिए और आपने इस तरह से कवर करके कम से कम आठ से दस घंटे तक इसको सेट होने के लिए छोड़ देना है। आठ से दस घंटे में आपकी मिष्टि दोई ना अच्छी तरह से जम जाएगी। तो ये देखिए दस घंटे हो चुके हैं। इसके बाद इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए टावल को आपने इस तरह से हटा देना है और सर्दियों में इसको ना जमने के लिए बारह से चौदह घंटे भी लग सकते हैं। तो सबसे पहले मिट्टी के कप को देखते हैं। ये देखिए ऊपर से फॉइल पेपर हटाते हैं और देख सकते हैं हमारे जो मिष्टि दोई है एकदम सेट तरीके से बन चुकी है। और जो हमारा बड़ा मटका है उसको भी देख लेते हैं। तो मैंने मटके को थोड़ा सा ज़्यादा भर दिया था और फॉइल पेपर देखिए साथ में ही चिपक गया था, तो आपने क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखनी है। और ये देखिए आप देख सकते हैं ये भी अच्छे से सेट हो चुकी है। इसके बाद आप इनको ना फ्रिज में रख दीजिए। कितनी देर फ्रिज में रखना है, कम से कम तीन से चार घंटे तक आपने इसको फ्रिज में रख देना है। तीन से चार घंटे फ्रिज में रखेंगे ठंडी भी हो जाएगी और अच्छी तरह से सेट भी हो जाएगी। तो ये देखिए तीन घंटे और देख सकते हैं हमारी जो मिष्टि दोई है एकदम परफेक्ट बनी है। इसको उल्टा कर लीजिए, सीधा रखिए, जैसे मर्जी रखिए, ये बर्तन से नहीं निकलने वाली है। तो इसके बाद आप इसको ठंडा ठंडा सर्व कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.